जैसा कि हम सबी जानते हैं कि भारत एक क्रिशी प्रधान देश है 2011 की जणगर्णा के मुताबिक आज भी भारत में करीब 70 प्रिशत लोग 6 ला गाउं में निवास करते हैं आज भी भारती क्रिशी का इंडियन जी डीपी में करीब 18 प्रिशत का योगदान है जबकि देश के कुल वर्फोर्स में करीब 50 प्रिशत लोग क्रिशी पर निर्भर है पर ऐसी क्या बात है कि आज बहुत से लोग गाउं से शहर की और पलाइन कर रहे हैं ऐसी क्या वज़य है कि आज जाजातर किसान खेती को एक वैफशाय के तोर पर अपनाना नहीं चाते हैं ताजा आंकडों के अधार पर करीब 62 प्रिशत किसान खेती को छोड़ कर शहर की और पलाइन करना चाते हैं छोटे या भुमिहीन किसान में काफी कम आय होने की वज़य से लगातार उनके मानसिक तनाओं में व्रिदी और आत्मिस्वास में गिरावट आ रही है अक्सर देखा गया है कि किसान को अक्सर प्रकत और खराब जलसासादन पर निर्बर रहना पड़ता है जिससे आज की क्रिशी न तो आर्थिक रूप से और ना ही परियावरर रूप से इस्थाई वैफसाय है और इसी विज़े से भारतिक क्रिशी में गत वर्सों में उत्पादक्ता में काफी कमी आई है किसानों के लिए कोई और आर्थिक सादन या विकल्प ना होने की वज़े से ज़्यादा तर किसान के परिवार आज भी एक दिन में किसी तरह दो टाइम का खाना खाकर गुजर कर रहे हैं इनी सब बातों को देखते हुए United Nation ने 2014 को International Year of Family Farming गोसित किया ज़्यादा ता सरकारी पॉलसी, अनुदान या नियूनतम आधार कीमत, मिनिमम सपोर्ट प्राइस अभी तक विफली रही है और रिड़ छुट भी उतनी कारगर नहीं हो पाई है, क्योंकि किसानों के द्वारा प्राप्त फसल की कीमते, सहरी उभोकताओं के द्वारा दिये गए कीमतों से बहुत ज़्यादा कम है हाली में, रिजर्ब बैंक आफ इंडिया के गवर्नर स्री रगुराम राजन ने कहा कि, राजव केंद्र सरकारदारा चल रही रिड़ छुटी उजनाओं से किसानों को ज़्यादा लाब नहीं हो रहा है क्योंकि किसानों को आगे खेती के लिए क्रीड लेने में प्रतिबंदित कर दिया जाता है करीब 60 प्रिशत किसान लोन लेते हैं कीट नासक, बीज और खाद को खरीदने के लिए अमेरिका आज काफी माद्रा में खाद अनाज वा फल जैसे कैलिफोनिया से वाशिंग्टन से भारत को निर्याद करता है जबकि अमेरिका में केवल एक प्रिशत से कम की अबादी ही क्रीशी पर अधारी थै अमेरिका में क्रिशी पॉलसी, पद्धती व क्रिशी परिप्रेच भारत से काफी अलग है हमारे देश में गुडवत्ता में गिरावट का एक परमुक कारण, निरचरता और फसलो व सरकारी योजनाओं से सम्मंदित नियुनतम जानकारियों का आभाव है करीब तीन चोथाई किसानों को सरकारी क्रिशी विभाग से सम्मंदित किसी सूचना और मदद का आज भी कुछ पता नहीं है यह सारी क्रिशी से सम्मंदित समस्याओं का हल केवल बड़े इस्तर पर सुधारों के द्वारा ही सम्मो है जो की जल से जल्द किया जाना चाहिए सबसे पहले तो किसानों को एक अच्छे नजर और सम्मान से देखनी की जूरत है इस पस्टरूप से हम देश के 121 करोड जनता को आज के हालात के मद्दे नजर भविस में क्रिशी अनाज उपलब नहीं करा पाएंगे अगर कुछ कारगर उपाए नहीं निकाले गए तो आपको जानकर हरैनी होगी कि राजवा के इन सरकारे अपने रूरल डेवलमेंट और एगरिकल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा काफी योजनाएं और बजट हर सल गाउं के लिए खर्च करती हैं पर सिस्टम में पारदर्स्था और करप्शन होने के कारण गाउं का विकास आजदेश के आजाद होने के 68 सल बाद भी ठीक से नहीं हो पाया है इनी सब समस्याओं को देखते हुए फार्फ नाम की एक समाजिक संस्था ने सब के साथ मिलकर इस दिसा में एक पहल की सुरुवात की है यह संस्था बिना किसी जाती भेद के और बिना किसी छेत्री वाद राजनीत वाद से सम्मन रखते हुए गाउं के हर उस समस्या को जो या तो गाउं के विकास या क्रिसी से जुड़ी हुई है समाधान के लिए प्रियास किया है फार्प ने अभी तक गाउं के विकास से सम्मन दित कई निमन समस्याओं पर आटियाई डाल कर इस काम को आगे बढ़ाया है गाउं में खराब रोड की हालत गाउं में गौर्मेंट इसकी में पार्दस्ता लाने के लिए या केंद्र के क्रिसी मंत्राले से तमाम जानकरिया इकठा करने से जिससे किसानों को आगत कराया जा सके अगर आपके गाउं के विकास और क्रिसी से सम्मन दित कोई भी समस्या है तो क्रिपया फार्प को आगत कराए फार्फ की अनुभवी टीम आप से संपर करके आपके समस्या को विस्तार पुर्वक समझेगी और समस्या के समाधान का प्रयास करेगी जवरत पढ़ने पर फार्फ आपको गाउं और क्रिशी से संबंदित उचित सला भी मुवहया कराएगी फार्फ से संपर करने के लिए आप हमें या तो पत्राचार द्वारा संपर कर सकते हैं या आप हमें हमारी इमेल आईडी पर भी मेल कर सकते हैं हमारा पता है फार्फ C103 आदर्स्रिदम पांडूरंगा नगर ऑफ बनेरगटा रोड बैंगलोर 56 0076 हमारी email ID है anand at the rate farp.in आप हमें direct phone भी कर सकते हैं हमारा phone number है 70806-77929 कृपया नोट करें कि farp यह सब निसुल की गाउं और क्रिसी के विकास के लिए सेवा प्रदान कर रहा है farp का मनना है कि गाउं के विकास और किसान का मुस्कराहट ही farp के कार का सबसे बड़ा सबमान है जै हिन्द जै भारत